कि वेरी वेरी गुड इविनिंग तो आल अफ यू तो डियर स्ट्वेंट लास्ट क्लास में हमने इंडेक्स नंबर को स्टार्ट क्या था और हमने मीनिंग और इंपॉर्टेंस को समझा उसके बाद हम इंडेक्स नंबर में एक जिए पर लॉग और एंटी लॉग का भी इंडेक्स नंबर को बिस्क्लिग इंडेक्स नंबर को बेसिकलिए दो पार्स में डिवाइड कर दिया अनवेटी डमे अब यह होता यह जोग्यी नंबर 1 आपको इंडेक्स नंबर का आगे से ही सो continue कर रहा हूं था जी तो अनवेटिट में आज मैं बात करता हूं simple average of price relative method simple average of price relative method simple इसली कह रहे हैं क्योंकि इसमें जो है वेटिज नहीं है इसमें सरफ price price ही given होगा आपके पास है कौन-कौन से commodities है यह आपको पता देंगी लेकिन किस commodity की कितने वेटेज है कितने quantity है उसके बारे में आपको यहाँ पर कोई भी आपके information नहीं होगी और उसका हमें यूज भी नहीं करना इसलिए बड़ा सिंपल हो जाता है क्योंकि अब average of price relative method बात average की कर रहा है और price relative की बात कर रहा है तो आएए अब दो दो चीजों को मतलब को हम समझते हैं बच्चे एक average का भी मतलब समझ लेते हैं कि average का मीनिंग क्या होता है और एक हम price relative को भी समझ लेते हैं average of relative method price relative method तो दोनों का मतलब हम पहले समझ लेते हैं average of price relative method में दोनों का मीनिंग क्या है आई है जिससे यही question है simple average of price relative method हाँ जी देखें जरह Google आए है जरते हैं लेके जटाइं का फिल जया खिर्ञ्ट्टूर्शा व्हानवे क्याों कैश्ब दीट देर्ट और थे थे धियेन घ्टिर्टूग हम इस मतहड के बारे में समझ रहे हैं तो बच्चे इसमें सिंपल का मीनिंग क्या है वह आपको सुम्झ में आ गया कि इसमें उनली प्राइज की वह क्वांटिटी नहीं होगा बात करते हैं मैं एवरेज की है एक तो आपके पास में बोलते हैं अर्थमेटिक मीन अर्थमेटिक मीन का मत्तब यह हो गया कि डेटा का आप सम कर दें और जितने नंबर ऑफ अब्जरवेशन आपने एड करें हैं उन सब में आप एकॉली शेर कर दो जो इच के शेरिंग में आएगा उसको हम आभरेज कहत जो आप सम करा और जो अबस इतना ही रोल होता है कि आप किसी गरुप को रिपरजन कर आए कि आपके ग्रुप का जो डीटा है ब्सके नेरिस्ट नेरेग जा फिर किसके आजवेश के आत्स पास है सभी के रॉल ही इतना होता है किसी ग्रुप को र्इप्रजन करना तो अम इस तरह किस निगास्ते में में कि एक अपरote के लिए में कि पहले हुँ पर कर देता हूं माल लिजिए कि आपको एवरेना है और आपके पास में एक तरीके से, अर्थमेटिक में, for example, एक डेटा दो है, एक डेटा आपके बास में आठ है, इसका एवरेज लिना है, तो सिंपल आप क्या करोगे, तो प्लस एट अपॉन टू, दो अबजरवेशन, दो से डिवाइड कर दोगे, तो कितना आपका आजाएगा, यह आपका एवरेज हो गया, सम और डिवाड़े बाई नमर अफ अबजरवेशन, एवरेज का, एवरेज का सब्सिटूट एक और ची होता है, इसका मतलब ही होता है, कि ग्रूप को रिपरसंट करने के लिए, एक डेटा, इसको हम क्या बोलते हैं, हम जोमेट्रिक मीन कहते हैं, यह मैं करवाउंगा, आगे जोमेट्रिक मीन का कोई यूज ही नहीं है इंडेक्स नमर में, और अभी हम जोमेट्रिक मीन को पूरा डिटेल में पढ़ने लग जाएंगे, तो जोमेट्रिक मीन में फिर क्या पढ़ेंगे, और फिर इंडेक्स नमर जो है कही न कहीं, उससे आप छोड़ा सा आप तो आपने क्या करा कॉफी पिली, सब्सिटूट कर लिया, बॉल पैन नहीं मिला, आपने जल पैन से लिखना शुरू कर दिया, तो ऐसे ही जो काम arithmetic करता है, arithmetic mean करता है, सेम वही काम geometric mean भी करता है, तो geometric mean भी group को represent करने वाले एक नंबर है, जिसने पता लग जाता है, उसको भी geometric mean ही कहते है बस calculation का method अलग-अलग हो जाता है तो यहाँ पर अगर मैं geometric mean निकालूँगा तो geometric mean में जो data है इसमें तो arithmetic mean में मेरे पास जो data था तो असका मैंने formula क्या लगाया arithmetic mean में जो मेरे पास में data था अगर आप देखेंगे एक तो मेरे पास में a है और एक b है यह example है और इसका मैं arithmetic mean निकाल रहा हूँ तो मैं क्या करूँगा a plus b दोनों data को sum करके divided by 2 कर दूँगा clear example अगर देखें आप तो example के अंदर आपके पास में 8 और 2 है तो क्या करने वालो हूँ मैं arithmetic mean को calculate करने के लिए यहाँ पर 8 plus 2 and divided by 2 तो मैं यहाँ पर 5 कर दूँगा geometric mean के ही बात कर लेते हैं कि कुछ इसका अपने example ले रहेते हैं कि मान लिजेए कि इसका अपने example है geometric mean में for example यहाँ पर आपके पास में एक a है और एक b है तो आप यहाँ पर एक काम कर सकते हैं आप geometric mean निकाल रहे हैं तो इससे निकालने का method क्या हो जाएगा आप दोनों को आप multiply करें बच्चे और दोनों को multiply करकर के और आप इसके उपर power जितने नमबर से यह तो इसका मैं derivation आपको दोनों geometric mean में इसी को simplify करके मैं आपको बतायता हूँ basically क्या होने वाला है तो इसमें आपके पास में अगर आप देखेंगे तो आपके पास में log यह जो power है आपके पास में नीचे आ जाएगा जो भी power आपके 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 अगर जो एंड है log या फिर submission of data log a plus log b या फिर मैं कर देता हूँ log एक काम करते हैं log a plus log b और इंटू में हम यहापकर कर देते हैं एंटी लॉग यह दोनों अलग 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 नहीं है यह एक ही बात है तो जोमेट्रिक में के दो फॉर्मूले होगे आपके पास में एक तो लॉग ए प्लस लॉग भी डिवाड़ी बाइन एंटी लॉग अज थोड़ा सा स्केरिन आतुए भी होगे आ इसां हटायां है ऑल जो October 1993 कि अधरभ नहीं वा है नूआ कशली मुझे आप दो मिट्वास को प्रावलम को सॉल कर सब्की वरा और रागे वागे होगा sono कि ये क्लियर क्यों नहीं है कि चलिए ठीक है इतना तो अब बाद में इसको और अच्छे कर लेंगे अभी फिलाल हम क्लास को कंटिन्यू करते हैं इतना तो है कि क्लास अराम से हो जाएगी हाँ जी बच्छे देखिएगा तो आपके पास में एवरेज को कैल्कुलेट करने के बिसिकली आपके पास में दो मैथड्स है एक तो अर्थमेटिक मीन और एक आपके पास में जोमेट्रिक मीन दोनों एक ही चीज़ को रिपसंद करते हैं कि गुरूप का डेटा अप्रोक्सम अब प्राइज को किस तरीके से यूज करेंगे दो तरीके से अब प्राइज रिलेटिव का मतलब समझते हैं कि प्राइज रिलेटिव का मतलब क्या है देखिए बच्चे यहां पर आप क्लियर करिए पहले प्राइज रिलेटिव रिलेटिव का मतलब क्या होता है तो पहले price 10 रुपर वहा करता था, आज के time पर current year price P1, क्योंकि अगर आप पहले वाले price को ले रहे हो, वो base year हो गया, जिससे आप compare करते हैं, उसको P0 से represent करते हैं, और जो current वाले price की बात कर रहे हैं, वो आपका current year price हो गया, जानना है, तो आज का यह आपका ऊपर आ जाएगा, और compare किस से कर रहे हैं, base year से, तो जिससे compare करते हैं, वो नीचे आ जाता है, clear है बच्चे, बाद समझ कि अब एक बाद बताएं, जड़ा, simple से example ले रहा हूँ है, पहला आप इसको सुनिए, A और B, A की income 10,000 रुपए है, और A की income 20,000 रुपए है, मैं आज से simple question पूछ रहा हूँ कि B की income, B की income, A की income मा कितना times है, B की income, तो आप बोलेंगे साथ two times है, क्योंकि आप B के बारे में जाना है, तो B को अपने उपपर रखा और A को नीचे और डिवाइड कर दिया, अब मैं बोलता हूँ कि A की income, B की income कितना times है, A की income, तो आप बोलो के साथ half है, 0.5 times है, तो आप A के बारे में जाना हो तो A को उपर रखोगे, तो इसलिए जब भी जिसके बारे में जाना होता हो numerator में, जिससे compare होता है denominator में, और अब यह क्या हो जाएगा, यह relate हो जाएगा, मतलब comparison हो जाएगा, और इसको अगर percentage में calculate करना है, तो multiply बस 100 कर दो, तो solve करेंगे अगर आपके पास में, तो यह क्या हो गया, 120%, इसलिए price क्या हो गया, price relative हो गया, तो अब इस पूरे method का नाम समझे, आपके पास में क्या होने वाला है, simple average of price relative method, simple है, तुकि भाईया, वेटेज है नहीं, अनवेटेड है, simple average, average से कि थरो करना है आपने, simple average of price relative method, अब price relative method क्या होता है, question पर आके बात करेंगे, जिसलिए question आपके पास में, ठीके बच्चे, थोड़ा सर्षा, तो इसको थोड़ा आगे हम continue करते हैं, देखिए, कॉलम को आगे करते हैं, आपके पास में बेसियर प्राइज है, और यहाँ पर आप अपना जो है, पी निकाल लेंगे, चलिए, देखिए, आप यहाँ पर क्या अब्ज़र्व कर रहे हैं, अच्छे अपने पास में, आप अपने पास में अब्ज़र्व कर रहे हैं, कि यह बेसियर प्राइज है, यह क्या होगे आपका, पी 0 और यह current year price है तो क्या होगा आपका P1 और अब आप यहां देखेंगे आप क्या निकालिए यहां पर सरफ P निकालिए कि P कैसा निकलेगा कि हाँ पर आप P निकालेगा P कैसा निकलेगा आपका आपका P एसा निकलेगा पिटा गड़ देगा है पूंडर्ड क्लेरे बच्छे इसको आप रिलेट कर रहे हैं न पी को पी इक वस्तू पी बन अपॉन पी जिरो इन्टू हंडर्ड हुँँ हुँ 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 तो यह बच्छे हमें यहां पर मेसी को कंटीन्यू कर देता हूँ करी देख्ए है तो सबसे पहले आके पास में यह बेस इयर प्राइज है है कि तो इसको आप क्या बोलेंगे पी जीरो और ये करण्ध이 और परि निगा लेंगे स्क्वाध क्या होगा कंपेश करेंगे प्राइज बरेंगें केकि प्राइस रिलेटिव का मतलब आपके पास ओंगे पी वन अपॉन पी जीरो और मंटिप्लाइबाइब हंडर्ड तो आप इस ते किसे निकाल सकते हैं किस ते किसे अगर आपने हां पर फर्स्ट में निकालेंगे तो आपके पास पे जो रिजल्ट आएगा वो रिजल्ट आपक है कि 30 divided by 20 और इंटू हंडर्ड तो कितना आपके पास में आएगा 125 परसेंट कितना आगे आगे आपके पास में इसी को कंटीनियू करते हैं तो यह आपके पास से 5 और 150 परसेंट हो गया परसेंटेज में निकालना है आपने सबको इसी तरीके से अगर आप करते हैं सॉल तो 55 अपने एंटू हंडर्ड तो सबको आपने ऐसे ही निकालना है 55 दिवाइए पाइब कि इन्टू हंडर्ड तो कितना आपके पास पाहें एक सो 22.22 परसेंट और इसी तरीके से आपको 75 अपन 50 इन्टू हंडर्ड तो सॉल करेंगे आपके पास में 150 परसेंट और आपके पास में 70 अपन 60 into 100 तो आपके पास में 70 upon 60 into 100 तो आपके पास में 116.6% और 90 upon 85 into 100 तो सॉल्ट करेंगे 90 upon 85 into 100 तो 105.88 बच्चे देखेगा इतनी क्यूंकि मैं कोई यूटूब का शॉर्ट्स नहीं बना रहा हूं जो कि मैं आपको कोशन और इंड्रॉक्शन दिया फॉर्मा लिखा चला गया मैं यहां पर आपका पेड कोर्स में आपका कोर्स कम्प्रीट करवा रहा हूं जैसे स्कूल में होता है जैसे आपके अफ्लाइन कोचिंग में होता है तो हर एक चीज करना है हर चीज क्यालकुलेट करना पूरे स्टाफ को फोलोग पूरे कोशन को करना है बास समझे तो यह कोई शॉर्ट्स नहीं है जिसमें कि आपको लग रहा है कि थोड़ा स इसका निकालना है इसका निकालना है एवरेज आफ प्राइस रिलेटिव इस बात को जड़ा समझेगा तो आपको अपने एवरेज किसका निकालना है तो बच्चे आपको अपना एवरेज जो है एवरेज किसीच का निकालना है इस बात को समझे किसका प्राइस रिलेटिव का निकालना है तो प्राइस रिलेटिव तो आपने कैल्कुलेट कर लिया अब आपको क्या करना है इसका एवरेज निकालना है नाम से क्लियर होगा तो किसे निकालते हैं जिसका आवरेज निकालते हैं उन सब को हम सम करते हैं तो यहां पर मैं एक चीज़ देता हूं नीचे कि समिशन आफ पी क्लियरे बच्चे तो समीशन आफ पी क्या हो गया समीशन आफ पी आपके पास में 150 प्लस 122.22 प्लस 150 प्लस 116.66 प्लस 105.88 प्लस 108.33 तो क्या है आपके पास में 753.09 अब आप कहेंगे सार आवरेज तो दो तरीके का है तो आवरेज आपका दो तरीके का है मैं बिलकुल मानता हूं एक раз аट्समेटीग जीोमेट्रिक मीन तो मैं यहाँ पार सबसे पहले टाइल क्खाषी objects कि एक त्रों कर रहा हूं मैं यह आपका यह मैं कर रहा हूं सुरूं बिदा हैлем पार युद्धा है पार है within a rock हुआ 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 है जो मैं समिशन कर रहा है को तो डिवाइडिया आईटमतने आभियां कार देगा न जितने आइटम से हैं इतने आपके पास फिक रहे 1-2-34566 ऐसे तो डिवाइडिया मैं तो आपके पास में क्या जाएगा यह आपके पास मा जाएगा पिकी जीर मफाफ इंडेक स्धि रहा करेंगे तो आपके पास में रिजल्ट के आने वाला है रिजल्ट आपका पास माने वाला है 753.09 divided by 6 तो देखिए फॉर्मुले को अगर आप समझते आछ बॉइया इसे से तोड़े दिमाग से निकल जाएगा थोड़े दिन तक याद रहे या फिर आपको एकदम से आपको याद हो जाए तो उसके लिए जरूरी है कि आप समझ समझ के पढ़ें यह तो विद्धा हैल पफ अर्थमेटिक मीन हो गया ठीके बच्चे अब मैं इसी कोशन को करवा रहा ह आपका विद्धा हैल पाफ जडामेटिक मेंगों यहां पढ़ेंगे मिद्धाहल पॉस्हेृ। अवीद्धाहल्प आवफ जामेटिक मेंगों कि कि यहां पढ़ेंगे इस गढ़िद्धायावी से पारेन के लिए क्शिगे शाकरा है आपने तो-स ही अपने Geometric mean के बारे में आप चब करेंगे नहीं नहीं आएगा आपको फिर भी इतना पता लगा जाएगा करना कैसे है इसलिए बच्चे अभी इतना ही देखो जो प्रोसेस बता रहा हूं जो Geometric mean को आप अच्छे से समझ लेंगे नो तो आपको कोई पॉल्लम नहीं होगी हाँ जी तो Geometric mean के बारे में मैं बात कर रहा हूं विसी arithmetic का एक सबसेच्यूट है तो Geometric mean के लिए मुझे पी है ना इस पी की value को मुझे किसमें लिखा जाना है लॉग पी में इसका मतलब क्या हुआ एक सो पचास एक सो बाइस इन सब को मुझे क्या करना है इन सब को मुझे पांच डिजिट है तो मैंने मुझे लॉग टेबल में जब भी वैलू देखते था चार डिजिट का तीन डिजिट का ए डिजिट का पांट डिजिट का नहीं दे सकते हैं for example आईए मैं लॉग की value आपके पास में लॉग टेबल है PDF है अब हमेशा एक बात का धान रखेंगे कि आप प्रिंट आउट ले लेंगे लॉग टेबल का कभी भी आप बैठते हैं तो आप प्रिंट आउट ले लें बार बार मैं एक स्मार्ट बोड पर आगे पीछे करूँगा तो आप खुद एरिटेट हो जाएंगे तो इसलिए जो है आप लॉग टेबल की value रखें अपन तो पंद्रा पे 0 अगर मैं लॉग टेबल की एंटि लॉग टेबल हैं अगर लॉग टेबल की बात करें अगर पंद्रा पे 0 अगर आप देखते हैं यह रख चलिया लॉग टेबल 15 पे 0 क्या आपके पास में 1761 कि लिए बच आपके पास में 1761 a ii 1761 कितने笔 है आपके पास पार आपके पास पतिन इचिक तो इसमें म kierे आपका प्वह करें आपके अपोधिक समझे के इसी तरके से आपक्या निकालेंगे प्लेस आज आपकी second classes ने तो first classes को एक बार देखिएगा उसमें मैंने log calculate log table को देखना सिखाया था और अभी मैं डिरेक्ट जो है log table से ही इसको करवा रहा हूं log table तो आपके business math के अंदर है और यह मेरे पास में हाँ है चीक है log table अब मेरे पास में किस पर देखना है मुझे 122.2 पर देखना है 122.2 आप लेके चलिए point अवोइड करो पहले 12 पर 2 फिर 2 पहले 12 पर 2 देखुँगा मैं तो 12 पर मैं 2 देख रहा हूं तो मेरे पास में नजर आ रहा है 0864 फिर उसके बाद मुझे 2 पर जाना है तो इसी में मुझे 2 पर जाना है तो 7 तो 7 मैंने add करा तो 7 4 11 और एक और यह 7 और यह आपके पास में 8 और यह 0 तो आप मेरे पास में क्या है यह 080871 और 3 डिजिट है ना point से पहले तो उसमें से जितने भी number डिजिट है उसमें सब क सब्सक्राइब से फिर से ही आजाएगा ना two point one seven six one 116 अब आपको किस पर देखना है आपको देखना है 116.66 को छोड़तो आप देखो ग्यारा पर जाओ तो ग्यारा पर आपको क्या मिला ग्यारा पर आगए उसके बाद आप six column में जाओ तो ग्यारा पे आप six column में गए तो मिला जीरो छे चार पाँच जीरो सिक्स फोर फाइव उसके बाद आप फिर six mean difference में जाओ और six पे जाओ तो ग्यारा पे mean difference पे six पे गए हम तो क्या मिला आपको mean difference पे जाएंगे तो क्या मिलेगा आपको 23 तो इसमें 23 आप जो है वो आप add कर दो 23 आपने यहाँ पर add करा six पे तो आपके पास में आठ छे छे जीरो तो आपके पास में यहाँ पर क्या आया आठ छे छे जीरो तिन डिजिट यह तो यह two point something अब वैसे ही फिर 105 पे आप जाएंगे एक सो 5.8 चार डिजिट मैकसम लेते हैं न पाँ डिजिट नहीं लेते हैं तो पहले दस पे जाएए दस पे पांच पे कॉलम पे दस के पांच पे कॉलम पे आपका 0 2 1 2 0 2 एक तो उसके बाद मीन डिफरेंस में आठ पे चले जाएंगे तो आठ पे तैस तो सॉल्ट करेंगे तो आपका पांच चार दो जीरो तो क्या आपके पास माया जीरो दो चार और पांच टीन डिजी टेट एक मैनिस कर देंगे दो अब ऐसे ही आपके पास किस पर जाना है आपने आपको जाना है एक सो आठ तीन बच्चे जो कह रहे हैं कमेंड से आप बोलें चलिए 108.33 पे तो आप 10 पे पर 8 पे जाएए 10 पे 8 पे पर आप जाएए तो 0, 3, 3, 4 और उसके बाद आपके पास में जो है mean difference में 3 पे चले जाएए तो mean difference में 3 पे चले जाएए 12 तो solve करेंगे 6, 4, 3 और 0 तो आपके पास में क्या आएगा यहाँ पर 0346 और तीन डिजिटे तो दो डिजिटा जागा इस वन अब आपने क्या करना है इसमें क्योंकि आपके पास पर इसका फामला अप्लाई है आपने पी निकाला तो समीशन आप क्या कर देंगे यहापर आप समीशन करेंगे आप अपना समीशन आफ लॉग पी तो समीशन आफ लॉग पी करेंगे अगर आप तो अपकर रिजल्ट क्या आता है वो देखते हैं 2.1761 plus 2.0871 plus 2.1761 plus 2.0668 plus 2.024 plus 2.0245 plus 2.0346 तो सॉल्ट करते हैं 12.5652 अब आपके पास पर यहाँ पर आप क्या निकालने जा रहे हैं अपना P01 और आप geometric mean की तो निकाल रहे हैं तो पहले क्या करेंगे आप आपके पास में पहले आएगा NT log अब इसके अंदर काम होगा आपका वन बाइन और इसमें आपके पास में आएगा कि समीशन आफ कि समीशन आफ कि समीशन आफ कि लॉग पी आप आउन एन दिस वन तो आप समीशन आपने कर रहा है और डिवाड़ी बाइन एन से क्या जाएगा आपका आवरेज आज आएगा तो यहां पर भी आपके पास में आवरेज आ गया थो दा जोमेट्री मेथर्ड लेकि उसके बाद आप उसका एंटी लॉग एंटी लॉग क्यू निकालते हैं अगर मैं इसी कोशन को सॉल करूंगा न जोमेट्र के लिए तो पावर वन वाइट टू को नीचे लाने के लिए बोश साइड में लॉग लूगा तो यह वन बाइट पासा जो एन है लेकिन फॉलॉग रह जाएगा फिर लोग को लेकि जाए आगो तो क्या जागा यह जागा तो एंटी लॉग वन जाएगा उस पूर समझेगा मैं फृलाला भी फार्मॉला भी आप इसको फार्मॉला फार्मॉला देख लो आगे कोई उसर निया इसका पी 01 इक्वल्स तू एंटि लोग समिशन ओफ लॉग पी 12.5652 अपॉन एन कितने आइटेम से 6 आइटेम है तो पी 01 इक्वल्स तू आपके पास में 12.5652 सम डिवाइड़े बाए 6 तो क्या है आपके पास पे एंटि लॉग 2.0942 यह आया अब आप इसको सॉल्ट करेंगे अब एंटि लॉग की वैलू निकालेंगे पी 01 तो सबसे पहले आपके पास में आप पॉइंट को आप लिवाइड कर सकते हैं आप चार डिजीट अपना ले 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 तो चार डिजीट आप बेसिकी लेंगे तो कौन से चार डिजीट लेंगे यह ले ले लेजिए तो बीस पे नो फिर चौत्थे पे चले जाईए सकते हैं तो एंटी लौग अगर अपनीकाल रहे है मएं लास्सें सिखा दिया था बच्चे इसके तुरों आप निकाल सकते हैं तो 1619 तो आपके पास में क्या है यह आपके पास में बच्चे 1619 क्लियर है को डाउट किसी बच्चे को तो प्लीस आप इसको पूछेंगे अब आप यहां देखेंगे क्या है कि आपके पास में पॉइंट से पहले पॉइंट से पहले क्या है पॉइंट से पहले क्या है आपके पास में दो है तो इसमें प्लस वन कर दो तो तीन आओ गया तो मैं अब तीन डिजिट के आप पॉइंट लगेगा एक दो तीन दिस वन तो 160 पॉइंट यह तिस वन यह आपका क्या हो गया यह आपका इंडेक्स न लॉग पी हम कैसे निकालेंगे, आपको लॉग टेबल में देखना सिखा दिया है, तो आप इसको लॉग टेबल की थो इनकी वैलु आप रख सकते हो, पहली चीज़, समिशन कर सकते हो, कल्कूलोटर की हल्प से, अब सवाल यह की फॉर्मला कैसे बना, इस सवाल का जवाब आ अब यह कहां सा है फॉर्मूला, जॉमेंट्रिक मिन का, तो उस फॉर्मूले के लिए आपको, मैं जॉमेंट्रिक मिन में अच्छे से डीटेल आपको दूँगा, क्लियर है? हाँ जी लॉक टेबल आपको पेपर में ही मिल जाएगा क्लियर है बच्चे तो लॉक टेबल आपको एक्जामस में ही मिल जाने है लॉक टेबल आपको एक्जाम के अंदरे मिल जाएगा लॉट्विब नाइन एक चेक लिता हूं है हाँ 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 एक गर बड़ करें वच्चे देखिए लॉक्टेबल में यहां पर सामें देखिए आपके पास में क्या निकालना है आपने एंटी लॉग निकालना है किसका निकालना है आपको एंटी लॉग 12.5652 दिस वन डिबादी बाइब सिक्स 12.0942 ठीक है एंटी लोग कैसे लेते हैं एंटी लोग कभी अगर आप लो तो पॉइंट के बाद वाले का लेते हैं 0942 बस इसका लेते हैं एंटी लोग तो आपके पास इसका लोग तो 09 पर 4 तो आपके पास पर एंटी लॉग पर अगर आप देखें जिन के लॉग टेबल है आपके पास में तो आप एंटी लॉग देखते हैं तो एंटी लॉग में आपका 0,9 तो 0,9 पर आप चले जाएए तो आपके पास पर और उसके आद आपको 4th column पर जाना तो 09 पर आप 4th column पर चले जाएंगे ह 25 2, 10 14 2 और और मेंस्ट क्या टू है तो आप में सबूर्स वाली चल जाएंगे टू पर तो क्या वन्हें है तो क्या है आपका You जाहिए ओफ ती टीन तो आपके पास है बेशिक ली इसका ग्राब लेते हैं इसका एक यह ऑद कर गार्ण खैके बादवाले का लेते हैं हम this one तो क्या है आपके पास है 1, 2, 4, 3 यह अब यहाँ पर क्या है आपके पास है दो है तो इसमें एक एड़ कर तो 3 3 डिजिट का पॉइंट आजाएगा this one तो P01 यह आया अब आप देखिए मैंने क्या हो लगा सबसे टूट होता है ग्रुप को रिपर्संट करने के लिए आपके पास वेएक नंबर यहां पर क्या है with the help of arithmetic mean और यहां पर क्या है आपका with the help of geometric mean तो दोनों क्योंकि एक ही काम के लिए use में आते हैं तो दोनों को में कोई खास difference देखने को नहीं मिलेगा आपको और कि अब सब्सक्राइब अब tem आने में और देखियें लाइब में रीनेम नहीं होता है अब अपने स्टडेट झाल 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 हुआ हुआ है है हेलो छेक्षे यह है है आपके पास मेर्य np अपिनी k Calds को लाइव इस में जाके देख करें अभी धिर आउन्अ लाइब में में है अभी तो आप लाइब करोगे पर बाद में किसी क्राश देख नहीं यहों तो आपके पास में content नाम का option भी होगा content में जाएए उसमें आपका प्रॉपर एक आपके फोल्टर होगा लेक इंडेक्स नमबर उसमें अगर आप जाएंगे तो इंडेक्स नमबर क्लास इस वन इंट्रोड़क्शन simple aggregative method के नाम सी होगा एक आपके पास में videos की होगी और plus में जिस quality में आप अभी देख रहे हैं इस quality को काफी अच्छा बढ़ा गरगे उस content में डाला जाता है और उसके बाद अगर आप देखते हैं तो उसके अंदर जो class 1 में पढ़ा है तो इसकी PDF सेम जो मैंने लिखा हुआ ह है उतने ही PDF आपको उसके नीचे मिल जाएगी class 1 में फिर class 2 का folder होगा index number में जो आज मैंने पढ़ा है तो click करोगे तो इसका नाम होगा folder के उपर class 02 02 और इसका नाम भी होगा आपके पास में average of price relative method clear simple average of price relative method नाम होगा आपके पास पर और इसमें अगर आप नीचे जाएंगे तो आपके पास में वीडियो मिल जाएगे जो मैं आज पढ़ाया और प्लस में वो content मिल जाएगा तो यही तो फाइदा है थोड़ा सा यह difference आ जाता है paid course में बच्चे जादा परिशान नहीं हो झाल